हेलो एवरीवन, मैं हूं sumit kumar nager और computerguruhub में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक हम करने जा रहे हैं वो है iteration statements in for loop. हमने इससे पिछली क्लास में पढ़ा था कि आइटरेशन स्टेटमेंट क्या होती है, आइटरेशन या looping स्टेटमेंट हमें क्या करती हैं, वो हमें ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाती हैं जिससे कि हम किसी भी स्टेटमेंट को बार-बार या मल्टीपल टाइम्स जो है रिपीट कर सकें। और वो किस टाइम पर कितनी बार चीज़ें रिपीट होंगी वो अलग-अलग या तो किसी कंडीशन के ऊपर डिपेंड करेगा या फिर अलग से किसी रेंज के ऊपर डिपेंड करेगा। इससे पिछली क्लास में हमने आपके साथ डिस्कस किया था कि जो आइटरेशन स्टेटमेंट होती हैं वो होती हैं तीन तरह की, वाइल loop, for loop और नेस्टेड for loops. इसमें वाइल loop की मैं ऑलरेडी जो है आपको क्लास दे चुका हूं और आप वो कर चुके हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि for loop क्या होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं कि for loop क्या होता है। तो for loop हमें आइटरेशन के लिए यूज़ करते हैं जिसके अंदर हमें क्या करना होता है, किसी सीक्वेंस का ट्रेवर्सल करना होता है। इसमें क्या होता है, जहाँ पे आइटरेशन होती है वो डिपेंडेंट होती है किसी सीक्वेंस के ऊपर या किसी सीक्वेंस के साथ हमने किसी चीज़ को करना होता है, तो उसके केस में हम क्या यूज़ करते हैं, हम for use, for loop का यूज़ करते हैं। इसके अंदर जैसे कोई भी सीक्वेंस हो सकता है, हमारा लिस्ट हो सकता है, टपल हो सकता है या स्ट्रिंग हो सकता है, उन सारी चीज़ों को बारी-बारी से करके हम एग्जीक्यूट करते हैं। और अगर लिस्ट, टपल या स्ट्रिंग को अगर बारी-बारी से करके एग्जीक्यूट किया जाए तो उसको एक ट्रेवर्सल भी कहते हैं। तो यहाँ जो है वो for loop का सिंटेक्स है, for loop कैसे किस तरीके से काम करेगा। तो यहाँ पे जो है इसका जो सिंटेक्स दे रखा है फोर वे ए एल, यहाँ पे कोई भी वेरिएबल है। उसके बाद है जो हमारा इन आता है, जो मेंबरशिप ऑपरेटर होता है, इसकी भी मैं ऑलरेडी आपको क्लास दे चुका हूँ। और फिर सीक्वेंस के अंदर जैसे भी कोई भी रेंज फंक्शन होता है वो यहाँ पे आ सकता है। फिर उसके बाद हमारा हो-, उसके बाद होता है कॉलन जो कि रिप्रेजेंट करता है हमारी कंपाउंड स्टेटमेंट को। उसके बाद आ जाती है बॉडी ऑफ फोर। हम इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। जैसे ही कंपाउंड स्टेटमेंट आती है उसके बाद जो है चार लाइन का गैप आ जाता है। और इसके साथ साथ जो हमारे साथ अगली चीज़ आती है वो है इसका full flow chart. Flow chart के ऊपर भी मैं आपको ऑलरेडी क्लास दे चुका हूं और आप समझ चुके होंगे कि वो किस तरीके से काम कर सकता है। तो for loop का हम यहाँ पे फ्लो चार्ट देख लेते हैं, जिसके अंदर हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है डिसीजन नोड है। ये डिसीजन नोड क्या करेगा, कोई भी एक सीक्वेंस होगा जिसके अंदर हम चेक करेंगे कि उसका लास्ट आइटम जो है वो आ चुका है या नहीं आ चुका है। पर उसका अगर मान लो जैसे पहला आइटम है वो लास्ट आइटम नहीं है तो body of for loop execute होगा। जैसे ही उसका लास्ट आइटम आ जाएगा हमारा for loop जो है वो एंड हो जाएगा।
उसके लिए मैंने यहाँ पे आपको एक Example दे रखा है जिसके अंदर मैंने आपको कोड और आउटपुट जो है वो दोनों शो की हुई है। यहाँ पे हमने क्या किया है, कोड के अंदर for n is equal to four एक नंबर लिया है जिसके हमने हम जिसके अंदर हमने एक वैल्यू डाल दी है वो की है चार। फिर for i in range zero to n, range का इससे पिछली क्लासेस में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ कि रेंज किस तरीके से काम करती है, वो प्रिंट करेगा आई को। तो इसके अंदर हमारा कैसे प्रोग्राम रन करेगा, जो हमारा प्रोग्राम रन करेगा वो हमेशा आई की वैल्यू जो है वो प्रिंट करता रहेगा और आई की वैल्यू कहाँ से लेगा, वो रेंज से लेगा। रेंज अगर मैं ज़ीरो टू एन डिफाइन करता हूँ तो उसके अंदर हमारे पास हमें पता है कि ये होता है हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है और ये हमारा एंडिंग पॉइंट होता है, और रेंज के अंदर हमारी वैल्यू कहाँ से कहाँ तक जाती है, वो जाती है एन माइनस वन तक। तो इसी तरीके से प्रिंट आई करेंगे, पहले आई में वैल्यू ज़ीरो आएगी, फिर वन आएगा, फिर टू आएगा और थ्री आएगा, और इस तरीके से हम क्या है अपना loop एग्जीक्यूट कर लेंगे। फिर जो इससे हमने पिछली क्लास में भी किया था वो इस वाली क्लास में भी करना चाह रहे हैं कि किसी और programming के अंदर ये चीज़ें नहीं होती हैं, बट जो python है हमें वो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाती है कि मैं किसी भी आइटरेशन स्टेटमेंट के साथ Else का यूज़ कर सकूं, क्योंकि दोनों केस में या तो मैं आइटरेशन लूँ या मैं वाइल वाली लूँ, कोई ना कोई कंडीशन जो है वो एग्जॉस्ट होती है, और जैसे ही वो कंडीशन एग्जॉस्ट होती है तो उसके बाद हमारी जो अपॉर्चुनिटी मिलती है वो मिलती है Else के पार्ट को, ताकि Else की स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो सके। तो Else वाला पार्ट जो होगा वो for loop में जब भी एग्जीक्यूट होगा, जब जो सीक्वेंस है जिसको मैं फॉलो करता जा रहा हूँ for loop में वो एग्जॉस्टेड हो जाए। तो यहाँ पे जो है मैंने एक और Example आपको दिखा रखा है जिसके अंदर हमने क्या ले रखा, हमने यहाँ पे एक लिस्ट बना ली है जिसके अंदर एलिमेंट है zero one five four i in digit. तो डिजिट में क्या करेगा ये तीन तक तीन बार इसको एग्जीक्यूट करेगा, पहले ज़ीरो फिर वन फिर फाइव उठाएगा और उसकी वैल्यू प्रिंट करता रहेगा। जैसे ही फाइव उसके बाद एग्जीक्यूट होता है तो Else में हमारे पास प्रिंट हो जाएगा नो आइटम्स लेफ्ट, और वही हमारी जो आउटपुट में है वो आखिरी में आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें थी हमारी for loop के बारे में। इसका मैं आपको एक, एक दो प्रैक्टिकल करके दिखा देता हूँ ताकि आपको साथ साथ पता चल जाए कि कोई भी चीज़ किस तरीके से एग्जीक्यूट होनी है। तो इसके लिए मैं आपको अलग अलग तरीके से दिखाएंगे। हम या तो एक प्रोग्राम भी बना के दिखा सकता हूँ मैं आपको, या फिर इसके साथ साथ आपको जो है डायरेक्ट एक स्टेटमेंट में रन करके दिखा सकते हैं। तो सबसे पहले चलो एक बेसिक सा है डायरेक्ट इंटरप्रेटर पे करते हैं आपको। For I इन, हम यहाँ पे क्या ले लेते हैं, कोई भी सीक्वेंस ले लेते हैं one two three four five six, और जैसे ही इसको क्लोज करेंगे तो यहाँ पे ये हमारी जो है एक स्टेटमेंट होगी। फिर उसके बाद आता हमारा कंपाउंड स्टेटमेंट ऑपरेटर। फिर उसके बाद हम क्या दे सकते हैं, कोई भी चीज़ जो हमें प्रिंट करानी है तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्रिंट, और मैं लिख देता हूँ आपका जैसे वेलकम कॉमा यहाँ पे आई और फिर उसके बाद दोबारा दे देते हैं और लास्ट में दे देता हूँ मैं आपको टाइम्स। फिर इसके बाद अगर मैं इस स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करूँगा, यहाँ पे एंटर करेंगे तो ये कंपाउंड स्टेटमेंट की नेक्स्ट लाइन मांगेगा, मांगेगा, वो यहाँ पे हमने कोई डाली नहीं है, तो जैसे ही उसको एग्जीक्यूट करूँगा ये फाइनली उसको एग्जीक्यूट कर देगा। तो हमारे पास यहाँ पे क्या हुआ है, इसने सीक्वेंस से वैल्यू उठाई है, सबसे पहले वन उठाई है, टू उठाई है, थ्री उठाई है, फोर उठाई है, फाइव उठाई है, सिक्स उठाई है। तो ये क्या ऐसे आपको ऐसे लगता है जैसे वन टू थ्री फोर आया है या इस वाली सीरीज से आया है, तो मैं क्या करते हैं हम ये वाली स्टेटमेंट एक बार फिर से जो है हल्की सी चेंज कर लेते हैं और इसको किसी और ऑर्डर में लिख देते हैं। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, जैसे इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे nine eight seven six five four three two one, ये वाली स्टेटमेंट लिख देते हैं और दोबारा से यहाँ से इसको कॉपी पेस्ट उठा के हम कर लेते हैं। जैसे ही यहाँ पे एंटर किया है, फिर दो बार जैसे एंटर करूँगा तो यहाँ से देखिए हमारे पास ये क्या आ गया है, जो आई की वैल्यू है वो यहाँ से उठ रही है हमेशा। पहले ये वाली वैल्यू उठाइए, फिर ये वाली वैल्यू उठाई, फिर ये वाली, और फिर इस तरीके से हमारे पास जो है अलग अलग वैल्यू जो उसने उठा के दिखा रखी है। फिर उसके बाद अगर हमारे पास हमने Else के साथ कोई भी प्रोग्राम बनाना हो तो मैंने यहाँ पे प्रोग्राम पहले ही जो है वो लिख के रखा हुआ है, तो यहाँ पे उसका नाम लिख देते हैं फॉर विद Else, और यहाँ पे मैंने उसको लोड कर कर लेता हूँ। यही प्रोग्राम मैंने आज जो था आपकी प्रेजेंटेशन में बना रखा, हमने यहाँ पे डिजिट ले रखा है जिसके अंदर हम क्या कर सकते हैं, अलग अलग एलिमेंट ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं जैसे नाइन और ऐड कर देता हूँ, इसमें से कॉमा सिक्स और ऐड कर दिया मैंने, और कॉमा डालने के बाद इसके अंदर टेन और ऐड कर देते हैं, और लास्ट में जाके इसको हम फिफ्टीन कर देते हैं। अब देखते हैं अब आउटपुट क्या आएगी। तो उस टाइम पे मैंने बताया था कि इसके अंदर आपका क्या होगा, जैसे ही ये क्या है हर एक डिजिट से यानी कि इस इस वैल्यू को उठाती रहेगी, और जैसे ही ये डिजिट कंप्लीट हो जाएंगे उसके बाद Else पार्ट जो है वो एग्जीक्यूट होगा और वो हमें बताएगा प्रिंट नो आइटम्स लेफ्ट। और इसी को हम क्या करते हैं, इसको हम पहले सेव कर देते हैं और फिर उसके बाद अगर रन करते हैं तो जैसे ही उसने क्या दिखाया है, जैसे ही उसने जो भी हमने जो वैल्यूज़ दे रखी थी जैसे zero nine six ten one fifteen and last में हमारे पास क्या आ गया, नो आइटम्स लेफ्ट। तो ये था for loop के बारे में कि for loop कैसे होते हैं, किस तरीके से वो काम करते हैं, किस तरीके से हम उनके साथ जो है अलग-अलग प्रोग्राम लिख सकते हैं और क्यों हम for का यूज़ करते हैं। For का यूज़ हम करते हैं आइट्रेशन करवाने के लिए। तो I hope आपको कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इससे रिलेटेड तो श्योरली आप कमेंट कर सकते हैं। अगर आप पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो श्योरली सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, जिससे आपके पास सबसे पहले जो है अगर मैं कोई भी नया लेक्चर अपलोड करता हूं तो उसकी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, thank you all, thank you for watching.